नमस्कार, आप Bihar InShots देख रहे हैं। मैं हूं परमवीर सिंह। बिहार में 24 सीटों पर एमएलसी का चुनाव होना है, जिसको लेकर हर जगह राजनीति हो रही है। खबर राजधानी पटना से है। पटना एमएलसी सीट को लेकर अब राजद ने लगभग अपना कैंडिडेट फाइनल कर दिया है। दरअसल यहाँ पर राजद में मसला फंस गया था। मसला था कि Anant Singh अपने करीबी को टिकट दिलवाना चाहते थे, तो वहीं राजद के ही विधायक रीतलाल यादव अपने करीबी को टिकट दिलवाना चाहते थे। दोनों अपने करीबियों के लिए तेजस्वी यादव के पास पहुंचे थे और पटना एमएलसी सीट पर दावा कर रहे थे। लेकिन कहा जा रहा है कि तेजस्वी यादव ने Anant Singh पर भरोसा जताया है। Anant Singh के करीबी Kartik Master पर मुहर लगा दिया है। कार्तिक सिंह इनका नाम है, लेकिन लोग इन्हें मास्टर के नाम से भी बुलाते हैं। यह अनंत anant singh के खास करीबी रहे हैं। 2005 से ही Anant Singh के साथ रहे हैं, उनकी चुनावी रणनीति तैयार करते हैं और आगे किस तरह की राजनीति में क्या कुछ करना है Kartik Master डिसाइड करते हैं। तो Anant Singh के करीबी Kartik Master को राजद से एमएलसी का उम्मीदवार बनाया जा सकता है। हालांकि अभी तक राजद के तरफ से आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है, ना ही तेजस्वी यादव ने कहीं पर बयान दिया है। लेकिन आज पटना में राजद के ही नेता और पार्ट-, पार्टी के जो जिलाध्यक्ष हैं, उन्होंने एक साथ बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके यह ऐलान किया है कि राजद के तरफ से Kartik Master ही एमएलसी का चुनाव लड़ेंगे। Kartik Master की पत्नी रंजना कुमारी साल 2017 से लगातार दो बार मुखिया रही हैं और अभी भी मुखिया का चुनाव वो जीत कर आई हैं। इससे पता लगता है कि Kartik Master जो राजनीति से लंबे अरसे से जुड़े हुए हैं और इनकी जो पटना की राजनीति है उनमें अच्छा खासा प्रभाव है। Kartik Master को Anant Singh का साथ मिलेगा तो Anant Singh के साथ मिलने से Kartik Master अपने विरोधी को कड़ी चुनौती दे सकते हैं। लेकिन वहीं अब देखना होगा कि बिहार एनडीए की तरफ से किसे उम्मीदवार बनाया जाएगा, क्योंकि बिहार एनडीए में अभी तक फाइनल नहीं हो पाया है कि कौन कहां से चुनाव लड़ेगा। खुद जदयू भारतीय जनता पार्टी में ही सीट शेयरिंग का मसला सुलझा नहीं है। भारतीय जनता पार्टी जहां तेरह सीटों पर दावा ठोक रही है, तो वहीं जदयू की तरफ से कहा जा रहा है कि फिफ्टी फिफ्टी का फॉर्मूला लागू होगा और बारह बारह सीटों पर दोनों पार्टियां चुनाव लड़ेगी। वहीं महागठबंधन की बात करें तो महागठबंधन में राजद अधिक से अधिक सीटों पर चुनाव लड़ने जा रही है और अब धीरे-धीरे अपने उम्मीदवारों का नाम भी फाइनल कर रही है। हालांकि कांग्रेस परेशान है। कांग्रेस लगातार राजद के शीर्ष नेतृत्व से बातचीत करना चाहती है, लेकिन ये बात हो नहीं पा रही है और कांग्रेस का कहना है कि कम से कम पाँच से छः सीट हमें चाहिए। तो अब देखना होगा कि क्या राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव कांग्रेस के साथ एमएलसी चुनाव में गठबंधन बरकरार रखते हैं और उन्हें पाँच से छः सीट देते हैं या नहीं देते हैं। अगर अगर नहीं दिया जाएगा तो फिर कांग्रेस भी अकेले चुनाव लड़ सकती है। बहरहाल अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर ले। आप एमएलसी चुनाव को लेकर, kartik master को लेकर क्या सोचते हैं कमेंट करके बताइएगा। वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी लाइक कर लीजिएगा। धन्यवाद।